Welcome to the Chemfact Education. और आज की क्लास में हम स्टार्ट करते हैं रिएक्शंस ऑफ एल्कीन, और उनमें से भी सबसे पहली और बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन ओजोनोलाइसिस। अब ओजोनोलाइसिस दो वर्ड से मिलकर बना हुआ है, एक तो ozono which represents ozone, lysis का मतलब होता है ब्रेकडाउन। किसका ब्रेकडाउन हो रहा होगा? जब मैं रिएक्शंस ही एल्कीन की पढ़ा रहा हूं तो एक तरीके से डबल बॉन्ड का क्लीवेज हो रहा है, लाइसिस मतलब ब्रेकडाउन हो रहा है in the presence of ozone. तो हमें यही डिटेल में देखना है कि ओजोनोलाइसिस होता है तो क्या प्रोडक्ट बनते हैं। तो ओजोनोलाइसिस में सबसे पहली बात ध्यान रखना, किसकी रिएक्शंस हैं? एल्कीन की रिएक्शंस हैं। एल्कीन का जब आप ओजोनोलाइसिस करते हैं, मान लो सी डबल बॉन्ड सी, और आप ओजोन को इस पे ऐड करेंगे तो क्या प्रोडक्ट मिलेंगे? तो मैं अभी फिलहाल शुरू में आपको मैं बताऊंगा कि क्योंकि पेपर में तो सीधा ये पूछा जाता है इसके ओजोनोलाइसिस होने पे क्या प्रोडक्ट मिलेगा, डिटेल मैकेनिज्म और हर टाइप के क्वेश्चन कवर करेंगे। लेकिन आप लोगों को बात समझा दूं, आपको क्या करना है, इस डबल बॉन्ड को तोड़ देना है, एक ऑक्सीजन इसके साथ, एक ऑक्सीजन इसके साथ, ये आपका फाइनल प्रोडक्ट मिल जाएगा। तो आप क्या बनाएंगे, सी डबल बॉन्ड ओ, एक ये हो गया है प्रोडक्ट, और दूसरा वाला इस तरीके से डबल बॉन्ड ओ। क्लियर हो गया। मॉलिक्यूल में जहां भी डबल बॉन्ड दिखेगा आपको इस तरीके से ब्रेक कर देना है, ये होंगे आपके फाइनल प्रोडक्ट। यानी एक तरीके से मैं कह सकता हूं एल्कीन से आपको जो प्रोडक्ट है वो क्या मिलेंगे। देखो अगर दोनों तरफ आर आर ग्रुप हो जाए तो कीटोन भी मिल सकता है, एक तरफ एच और एक तरफ आर हो जाए तो एल्डिहाइड भी मिल सकता है। तो एक तरीके से जब आप ओजोनोलाइसिस करेंगे बेटा तो आपको एल्डिहाइड और कीटोन्स प्रोडक्ट में मिलते हैं। लेकिन कभी-कभी आप ये देखेंगे कि एल्डिहाइड फर्दर ऑक्सीडाइज हो रहा है। अगर एल्डिहाइड फर्दर ऑक्सीडाइज होके कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है तो इसका नाम बन जाता है ऑक्सीडेटिव क्या, ओजोनोलाइसिस। क्लियर हो गई बात? याद रखना कीटोन ऑक्सीडाइज होकर कार्बोक्सिलिक एसिड में कभी कन्वर्ट नहीं होता है। तो एल्डिहाइड अगर कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा तो oxidative Ozonolysis, और अगर ये यहीं रुक जाए रिएक्शन आके कार्बोक्सिलिक एसिड फाइनल प्रोडक्ट में नहीं जाएगा तो उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं रिडक्टिव Ozonolysis. तो सवाल ये है कि सर हमें कैसे पता चलेगा कि रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस होना है या oxidative_Ozonolysis हो रहा है? तो याद रखना, जब तक एग्जामिनर मेंशन करके नहीं देगा, यानी ओजोन के साथ कुछ और जरूर लिखा होना चाहिए जिसके बेसिस पे हम आइडिया लगाते हैं कि हमें रिएक्शन को यहीं रोक देना है या कार्बोक्सिलिक एसिड को में कन्वर्ट कर देना है, किसको, एल्डिहाइडिक पार्ट को। तो चलिए देखते हैं, क्योंकि उसका आंसर आप लोगों को तभी मिल पाएगा जब हम इसके मैकेनिज्म की तरफ को आगे बढ़ेंगे। तो चलिए हमारे पास सबसे पहले मान लेते हैं बहुत ही सिंपल के C H three C H double, ये हमारे पास एक एल्कीन है। सबसे पहले लिखा आ गया ओजोन को ऐड किया है, सोलवेंट क्लोरोफॉर्म होगा या कभी-कभी कुछ भी लिखा नहीं होता है, कुछ भी नहीं लिखा तब भी आप टेंशन मत लीजिए, मैं इतना काला क्यों दिख रहा हूं जो कि मैं हूं नहीं, ठीक है। चलिए अब अगर आप ध्यान से समझें, ओजोन एक बेंट मॉलिक्यूल है इस तरीके से, मैंने पूरा केमिकल बॉन्डिंग में डिटेल में पढ़ा है। हम जानते हैं एक बॉन्ड जो है कैसा है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड है, तो इस पे नेगेटिव और पॉजिटिव की तरफ ही आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं। देखिए होगा क्या, अगर ये अपना इलेक्ट्रॉन पॉजिटिव चार्ज इन इलेक्ट्रॉन्स को खींचे तो इस पे कैसा चार्ज जनरेट हो रहा होगा एक तरीके से पॉजिटिव, और जो डबल बॉन्ड है वो इस पे क्या कर सकता है, अटैक कर सकता है, क्योंकि ये दोनों इलेक्ट्रॉन अगर इन दोनों के बीच में आ गए तो इस पे कैसा चार्ज जनरेट होगा, पॉजिटिव, तो ये नेगेटिव वाला इसको डोनेट कर सकता है। बात समझ आ रही है? तो आपको क्या बनता हुआ नजर आएगा बेटा, ध्यान से देखो, C H three C H C H two O O O, इसको इनिशियल ozonoid कहा जाता है। क्लियर हो गई बात? यहां से आगे रिएक्शंस क्या, रिएक्शन में क्या होता है, देखिए अगर ये वाला डबल बॉन्ड शिफ्ट हो जाए इसकी तरफ को तो इस कार्बन पे क्या चार्ज आ जाएगा, पॉजिटिव। क्लियर है? और ये वाला ऑक्सीजन अगर दो बॉन्ड बना लेगा तो ये वाले इलेक्ट्रॉन ये ऑक्सीजन खींच लेगा, जिसकी वजह से इस पे कैसा चार्ज आ जाएगा, नेगेटिव। इसके पास लोन पेयर है, आप जानते हैं कि अगर इस पे पॉजिटिव चार्ज है उस पे लोन पेयर है, इसको डोनेट कर सकता है। तो ओवरऑल आपके पास क्या बनेगा, देखो सी एच थ्री, ये है सी, ये सी के साथ क्या जुड़ा हुआ एक एच, और डबल बॉन्ड क्या जुड़ जाएगा इसके पास, ओ। क्लियर है? ये तो बन गया एक पार्ट। अब यहां देखो अगर इसने इलेक्ट्रॉन ले लिया ऑक्सीजन ने तो इस पर कैसा चार्ज आ गया बेटा, नेगेटिव। ठीक है, यहां ये ऑक्सीजन इसके साथ डबल बॉन्डेड हो जाएगा सी एच टू के साथ, इस पर कैसा चार्ज आ जाएगा फिर से पॉजिटिव। तो अब देखो हो क्या रहा है, इस कार्बन पे डेल पॉजिटिव चार्ज है, इस पे डेल नेगेटिव चार्ज है, तो ये न्यूक्लियोफाइल की तरह एक्ट करता हुआ इस कार्बन पे कर देगा अटैक, जिसकी वजह से दोनों इलेक्ट्रॉन यहां आ जाएंगे, तो इस पर कैसा चार्ज आ गया बेटा, नेगेटिव।
ऑक्सीजन पर पॉजिटिव चार्ज है, अगर ये इससे इलेक्ट्रॉन यहाँ खींचे तो इस पर कैसा चार्ज जनरेट होगा? पॉजिटिव। ये नेगेटिव चार्ज जो आया है वो अटैक कर सकता है इस पॉजिटिव चार्ज के ऊपर, तो आपको क्या बनता हुआ नजर आएगा? तो यहाँ से देखिए C H three C H, clear है। अब ये इस ऑक्सीजन के साथ जुड़ा हुआ था, अब ये ऑक्सीजन दूसरे कार्बन पे जाके जुड़ गया सी एच टू पे। इस ऑक्सीजन ने अपने इलेक्ट्रॉन खींच लिए हैं तो ओ बन गया, इसके पास दो लोन पेयर आ गए हैं। सिंगल बॉन्डेड था इस ऑक्सीजन के साथ, इसने इस पर अटैक कर दिया है तो ये बन गया है। इसको ही बोला जाता है क्या? ozonoid. तो इसका मतलब ये है कभी भी किसी मॉलिक्यूल में आपको ओजोन लिखा हुआ मिल जाए तो आपको इस मैकेनिज्म से जाने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। जहाँ भी डबल बॉन्ड दिखता हो तो वहाँ आप इस स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन कर दीजिए, यानी एक साइड एक ऑक्सीजन से ब्रिजिंग कर दीजिए, दूसरी साइड दो ऑक्सीजन से ब्रिजिंग कर दीजिए। तो ये वाले स्टेप्स आपको करने की जरूरत नहीं रहेगी। तो ये काम क्या हो गया आप लोगों का, आप लोगों ने अभी ओजोन का एडिशन किया है। अब यहाँ से आगे क्या होगा, देखो अब मैं नेक्स्ट पेज पर करता हूं। देखो अगर मुझे बनाना है कोई भी एल्कीन से डायरेक्ट, तो अगली बार मैं क्या करूँगा, मैं जानता हूँ C H three C H double bond C H two है, और जैसे ही मुझे एग्जाम में लिखा मिला ओजोन, तो मैं इस बार उस मैकेनिज्म से नहीं जाऊँगा। मैं क्या करूँगा, जहाँ डबल बॉन्ड था वहाँ ऑक्सीजन को ले आऊँगा ब्रिजिंग में, एक तरफ एक और दूसरी तरफ दूसरा वाला, ठीक है। अब जरा ध्यान से देखो, आपको क्या करना है कि यहाँ से आगे अगर उन्होंने जिंक लिखा हुआ है, एसिटिक एसिड या एसिटिक एसिड नहीं भी लिखा हुआ, जिंक लिखा है, तो जिंक आप जानते हैं इलेक्ट्रॉन क्या करता है, किसी को प्रोवाइड करता है, खुद का ऑक्सीडेशन होता है, दूसरे का क्या करता है, रिडक्शन। तो अगर कभी भी जिंक लिखा मिल जाए या फिर डाईमिथाइल सल्फाइड लिखा मिल जाए, इसका मतलब आप रिडक्शन कर रहे हैं। तो ये कौन सा रास्ते पे चल चुके हैं आप, रिडक्टिव Ozonolysis. इनको पहचान लेना कोई बड़ी डील नहीं है, ठीक है। होगा क्या, आप जानते हैं, देखो अगर एक ऑक्सीजन इसके साथ आ जाएगा, मान लो इसको, वो तो लिखने का तरीका है, आप जैसे भी चाहो, मान लो ये सारे बॉन्ड जो हैं दो दो इलेक्ट्रॉन से तो बने हुए हैं, तो अगर ये वाला इलेक्ट्रॉन यहाँ आ जाए, ये वाला इलेक्ट्रॉन यहाँ आ जाए, ठीक है, ये वाला इलेक्ट्रॉन यहाँ आ जाए, ये वाला इलेक्ट्रॉन यहाँ आ जाए, तो आप क्या देखेंगे कि बना कुछ इस तरीके से, C H three C H तो जुड़ा ही हुआ है, डबल बॉन्ड ओ, ये वाला सी दो एच तो जुड़े हुए हैं इसके साथ, डबल बॉन्ड ओ, और ये क्या रह गया आपके पास, ये आपके पास रह गया नेसेंट ऑक्सीजन। और नेसेंट ऑक्सीजन तो क्या होता है, बहुत रिएक्टिव होता है। अगर आप इनमें से कुछ ऐड नहीं करेंगे तो ये ऑक्सीजन एल्डिहाइड ग्रुप्स को फर्दर क्या कर देंगे, ऑक्सीडाइज, और फाइनल आपको एल्डिहाइड नहीं मिलेंगे, हमेशा प्रोडक्ट में क्या मिलेंगे, कार्बोक्सिलिक एसिड। अगर हमने ये ऐड नहीं किया होता तो ये क्या बन जाता, C H three C double bond O, ये एल्डिहाइड है तो कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता, ये H C double bond O formic acid, ये कब मिलता, ये प्रोडक्ट तब मिलता अगर हम ये इन दोनों में से किसी भी एक को मेंशन नहीं करते। अब क्या होगा, तो ये जो आप ऐड कर रहे हो जिंक या डाइमिथाइल सल्फाइड, ये क्या करते हैं, ये इस नेसेंट ऑक्सीजन से एक तरीके से रिएक्ट करते हैं। आप जानते हैं जिंक को ऐड करेंगे तो जिंक अपने दो इलेक्ट्रॉन इसको लूज कर देगा, लूज करने से खुद तो क्या बन जाएगा Zn2 प्लस और ये O2 नेगेटिव। तो नेसेंट ऑक्सीजन को खा गया, खा गया तो फर्दर ऑक्सीडेशन नहीं होगा, तो फाइनल प्रोडक्ट जो है, जो भी प्रोड्यूस हो रहे हैं एल्डिहाइड या कीटोन, वही बने रहेंगे। क्लियर है? तो अगर आप लोगों को जिंक या डाइमिथाइल सल्फाइड लिखा हुआ मिल जाए तो रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस होगा और रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस के प्रोडक्ट एल्डिहाइड या कीटोन होंगे, कार्बोक्सिलिक एसिड नहीं होगा। या फिर अगर कुछ भी लिखा ना मिले या H2O2 hydrogen peroxide मिले तो वो एक तरीके से ऑक्सीडाइज करने में हेल्प करती हैं, तो वहाँ कभी भी एल्डिहाइड नहीं मिलेगा। क्लियर है? वहाँ पे क्या मिल जाएगा आपको, सीधा एल्डिहाइड को एसिड में कन्वर्ट कर देना। अब मैं कुछ क्वेश्चंस देता हूँ जिसकी हेल्प से आप और डिटेल में समझ पाएँगे। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए ये क्वेश्चन है और मैं दोनों रास्ते पूछता हूँ आपसे कि अगर पेपर में ऐसे लिखा मिला ओजोन इन क्लोरोफॉर्म CHCl3 और जिंक, या फिर ओजोन O3 होता है एंड H2O2, तो आप क्या प्रोडक्ट बनाएँगे? तो आपको मैंने क्या बताया, एग्जाम में ना ozonoid बनाना है ना मैकेनिज्म से जाना है, सिर्फ ये बात ध्यान रखनी है जहाँ डबल बॉन्डेड था वहाँ ऑक्सीजन को ऐड कर दो, एक ऑक्सीजन डबल बॉन्ड ऊपर वाले के साथ, एक नीचे वाले के साथ। तो आप क्या प्रोडक्ट बनाएँगे, देखिए डबल बॉन्ड ओ, याद रखिए यहाँ पे क्या है, H है, तो H, दूसरा वाला C डबल बॉन्ड O, दूसरी तरफ क्या है CH3। This is your final product. तो आप एल्डिहाइड को एसिड में कन्वर्ट नहीं करेंगे। लेकिन अगर H2O2 लिखा होता तो आप क्या करते, डबल बॉन्ड O, जहाँ H है वहाँ क्या करते साथ में OH, तो ये तो एसिड बन जाता। लेकिन दूसरी साइड क्या बन रहा है, कीटोन, तो इसका कोई भी जो भी ग्रुप है CH3, कोई भी बच्चा दूसरे वाले को एसिड में कन्वर्ट नहीं करेगा। तो एक तरीके से आपको या तो इस टाइप के क्वेश्चन आएँगे, डबल बॉन्डेड सिस्टम होंगे और इस काम को करना हो, या फिर काम रिवर्स होगा। रिवर्स काम कैसे होता है, यानी कि वो आपको प्रोडक्ट दे देंगे ओजोनोलाइसिस करने के बाद क्या मिला, और पूछेंगे एक्चुअल मॉलिक्यूल में डबल बॉन्ड कहां पे है। तो इसका मतलब ओजोनोलाइसिस के प्रोडक्ट जो हैं हमें डबल बॉन्ड की पोजीशन मॉलिक्यूल में कहां है उसको आइडेंटिफाई करने के काम भी आते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं आप लोगों से कहूं मेरे पास कुछ ऐसा स्ट्रक्चर है, double bond O double bond O, तो आप बताइए ये किसका ओजोनोलाइसिस करने पे, ये हमारे पास ए कोई चीज गिवन थी, किसका ओजोनोलाइसिस करने पे हमें ये प्रोडक्ट मिला होगा। तो आप समझ रहे हैं, आप सबसे पहले काम कीजिए नंबरिंग करना, 1 2 3 4 5 एंड 6, ठीक है।
टू थ्री फोर फाइव, क्योंकि आप देखिए ये तो सिंगल बॉन्ड के अंदर रोटेशन तो पॉसिबल है ना भाई, डबल बॉन्ड ऊपर की तरफ कोई बात नहीं, यानी ये दोनों आपस में कहीं जुड़े हुए थे। तो आप रिंग बनाएंगे, मान लीजिए टू थ्री फोर फाइव, और टू और फाइव के बीच में क्या है, डबल बॉन्ड, इस तरीके से। टू के पास क्या जुड़ा हुआ है, एक वन यानी सी एच थ्री इस पे भी है, और फाइव पे जुड़ा हुआ है सिक्स यानी एक सी एच थ्री इस पर भी है। तो ये वैसे तो ये सारे के सारे क्या है, कार्बन, ये भी कार्बन है, ये भी कार्बन है, ये भी कार्बन है और ये भी कार्बन है। यानी इसका अगर आप ओजोनोलाइसिस करेंगे तो आपको ये प्रोडक्ट ऑब्टेन होगा। तो आपको रिवर्स चलना भी आना चाहिए। तो क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते रहेंगे तो हमें जितने भी टाइप के एग्जाम में क्वेश्चन हैं वो सारे बहुत इजीली कवर हम कर लेंगे, ठीक है। अच्छा, अब ये बात जरूर ध्यान रखना कि कभी-कभी वो क्या करेंगे कि जैसे मान लो फॉर्मेल्डिहाइड बन रहा है तो वो फॉर्मेल्डिहाइड पे चीज को लाके रोकेंगे नहीं। वो फॉर्मेल्डिहाइड जो है, मान लो आपके पास है H C O O H, ठीक है, तो वो इसका क्या करेंगे, वो इसका भी ऑक्सीडेशन कर देंगे दूसरी साइड वाले का भी, और इस तरीके से कन्वर्ट कर देंगे विच इज कार्बोनिक एसिड। और इसको भी फर्दर ये जानते हैं कि ये किसमें डिसोसिएट हो जाएगा, C O two plus H two O. तो यहां तक भी बात पहुंच सकती है। तो एग्जाम में जो ऑप्शंस हैं उसके अकॉर्डिंगली आप देख लीजिए। अगर दोनों साइड H होंगे तो आप इसको ऑक्सीडाइज कर देंगे O H O H, और C O two plus H two आपका फाइनल प्रोडक्ट बन के निकल जाएगा, जो इससे पहले वाले केस में हमने देखा था। सिमिलर क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं कि अगर बताइए हमने किसी ए कंपाउंड का ओजोनोलाइसिस किया, रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस, और हमें बेंजाल्डिहाइड मिला एंड फॉर्मेल्डिहाइड मिला H C H O. Aldehyde पे बात आके रुक गई है, इसका मतलब रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस ही किया होगा, ठीक है। तो बताइए जो ए है वो क्या होगा। तो आपको ये बात समझनी है, जो आपके प्रोडक्ट हैं उनके डबल बॉन्ड ओ एक दूसरे से मिला दो, C H double bond O इधर कर दिया और एच सी एच ओ का H C double bond O यहां, इन दोनों को मिला के इनके बीच में डबल बॉन्ड लिया हो तो आपका कुछ इस टाइप का प्रोडक्ट मिलता हो, बनता हुआ नजर आएगा। सी के पास एक H double bond C H two, styrene बोलते हैं इसको, क्या बन गया, स्टायरीन। कॉमन नेम आपको मैंने नोमेनक्लेचर मैंने पढ़ाया है आप लोगों को, तो ये कॉमन नेम भी यूज होंगे। देखो ऐसे दुनिया भर के क्वेश्चन होते हैं, हम कितने भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। असाइनमेंट्स में जो क्वेश्चन होंगे आप उनको प्रैक्टिस कीजिए। मैं अब सिर्फ कुछ अलग-अलग केसेस थोड़ी सी, बहुत ज़्यादा नहीं, हल्की सी प्रैक्टिस कराऊंगा कि अगर मैं बेंजीन का ओजोनोलाइसिस करता हूं तो क्या होगा। चलिए बताइए बेटा, if you have benzene ozonolysis करेंगे रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस तो क्या प्रोडक्ट मिलेगा, बोलो भाई। तो हम जानते हैं ये यहां से टूट जाएगा, ये यहां से टूट जाएगा और ये यहां से टूट जाएगा, ठीक है। इन सबके पास क्या है, यहां H है, ठीक है, तो अगर आप इसको यहाँ से तोड़ेंगे और यहाँ से तोड़ेंगे तो ये वाला फ्रेगमेंट H H, इनके बीच में तो सिंगल बॉन्ड है, तो यहाँ double bond O double bond O ये मिलेगा। इसी तरीके से सेम ये भी स्पीसीज है, ये भी स्पीसीज है, आपको थ्री मोल्स इसके मिल जाएँगे। क्लियर है? दिमाग इस्तेमाल करना, ब्रेक करके देखना चाहते हो तो ब्रेक करके देख लेना। इसी तरीके से आपसे ये ध्यान से समझिए, टोलुइन, बोलो बेटा, इससे आपको क्या प्रोडक्ट मिल सकते हैं? तो अगर आप इसका ओजोनोलाइसिस करते हैं, पहले आप खुद कीजिए, अपना प्रोडक्ट लिखिए, तो आप ये बात समझ रहे हैं इस बार तीन मोल इसके नहीं मिल रहे होंगे। क्यों? क्योंकि एक पे क्या है, सी एच थ्री है, बाकी सब पे क्या है, इस तरीके से एच है। तो जब ओजोनोलाइसिस होगा, ये वाला बॉन्ड ब्रेक होगा, ये वाला होगा और ये वाला होगा, तो ये वाली स्पीसीज तो वही बनी, देखो H H double bond O double bond O, ये वाली स्पीसीज भी H H double bond O, तो दो मोल इसके मिले। लेकिन ये वाली जो स्पीसीज है इसके पास एक के पास सी एच थ्री है, C H three single bond H double bond O double bond O, तो मिल तो तीन ही मोल रहे हैं, ठीक है। और एक लास्ट क्वेश्चन, और मैं जानता हूँ आपने ये दोनों कर लिए हैं और तीसरे वाला आप हंड्रेड परसेंट गलत करेंगे। क्या आप तैयार हैं? क्वेश्चन जो मैं आपको दे रहा हूँ, क्या आप गलत करने के लिए तैयार हैं? तो जाइलिन जो होता है, ऑर्थोजाइलिन, चलिए बेटा, ऑर्थोजाइलिन का ओजोनोलाइसिस अगर हम करते हैं, वो भी रिडक्टिव, तो क्या फाइनल प्रोडक्ट मिलेगा? तो आप लोग क्या करते हैं इस केस में, जब आप ओजोनोलाइसिस करने लगते हैं, यहाँ से बॉन्ड ब्रेक करते हैं, यहाँ से बॉन्ड ब्रेक करते हैं, यहाँ से बॉन्ड ब्रेक करते हैं और ओ ओ ऐड करते चले जाते हैं। तो आप एक प्रोडक्ट तो ये बनाते हैं, देखो पहले मैं ये तो बाकी एच है, तो ये चीज तो आपको दिख ही रही होगी कि एक तो ये प्रोडक्ट मिल रहा है अब भी हमें, यानी कि H double bond O double bond O, clear है, H C C H double bond O double, तो इसके कितने मोल मिल रहे हैं हमें, दो। साथ में हमें एक मोल किसका मिल रहा होगा? तो आप लोग ये देखते हैं कि सर जब ये वाली चीज ब्रेक हुई है C H three double bond O double bond O, क्योंकि यहाँ सी एच थ्री है, सी एच थ्री है, तो ये प्रोडक्ट मिलेगा जो आप फाइनल आंसर में मार्क कर देते हैं। आपने क्या गलती की, आपने गलती ये कर दी कि डबल बॉन्ड की पोजीशन फिक्स नहीं है। तो आपको ये भी सोचना है कि ऐसा भी हो सकता है अगर इसका स्ट्रक्चर में डबल बॉन्ड यहाँ पे हो और ये सी एच थ्री इस तरीके से जुड़े हो, तब ये वाला बॉन्ड ब्रेक होगा, ये होगा और ये होगा। तो आप समझ रहे हैं कि हमें प्रोडक्ट क्या मिल सकते हैं, सी एच थ्री, ये यहाँ पे एच है, एच यानी एक तरफ सी एच थ्री एक तरफ H double bond O double bond O, ये वाली स्पीसीज भी मिल सकती है। सिमिलरली इधर देखो, ये वाली स्पीसीज से क्या बन रहा है, इधर एच है, C H three double bond O H double bond O. और अगर आप इस स्पीसीज को देखेंगे तो इसके पास दोनों एच हैं, तो एक तरीके से आपको ये भी मिल रहा है H H double bond O double bond O. तो अगर आपसे पूछा जाए प्रोडक्ट कितने टाइप के प्रोडक्ट मिल रहे हैं, तो देखो एक तो ऐसा प्रोडक्ट मिल रहा है जिसमें दोनों साइड एच हैं, ये दोनों तो सेम ही हो गए, जिसमें दोनों एच हैं एक प्रोडक्ट। एक ऐसा मिल रहा है जिसमें एक तरफ सी एस थ्री है और एक तरफ एच है, और एक ऐसा मिल रहा है जिसमें दोनों साइड ही क्या है, सी एस थ्री है। तो ये बात ध्यान रखिए, आपसे गलतियाँ सिर्फ तभी होती हैं एग्जाम में जब आप लोग जल्दबाजी में रहते हैं। आपको जो सिखाया होता है बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन आता है, आप आंसर करने के लिए बहुत जल्दी लगे होते हैं कि कौन से बन रहे हैं। तो याद रखिए हर बात का एनालिसिस करिए कि क्या पॉसिबल पॉसिबिलिटीज हैं, उन सबको कंसिडर करते हुए चलना है। और कोई भी क्वेश्चन होगा ओजोनोलाइसिस का, आपसे एक भी क्वेश्चन नहीं अटकेगा। मैं चाहे कितने भी क्वेश्चन और कराता जाऊँ, आप लोग उनको बहुत ईजिली कर लेंगे। अब मैं थोड़ा सा मिक्सअप कर रहा हूँ क्वेश्चंस का जो अब तक मैंने पढ़ाया है। तो मेरा क्वेश्चन है कुछ इस तरीके से, मान लो सी दिस दिस, ये यहाँ पे है, ये है, ये यहाँ पे है ओ एच। अगर मेरा क्वेश्चन कहता है कि यहाँ आप एसिड ऐड करके हीट कर रहे हैं, स्टेप नंबर वन, तो इससे आपको मिलेगा ए, ठीक है। इसके बाद आप रिडक्टिव ओजोनोलिसिस अगर करते हैं तो आपको बी और सी मिलेगा। तो बताइए इस रिएक्शन में ए क्या है, बी क्या है और सी क्या होगा। तो इस टाइप के क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछूँगा। तो आप जानते हैं ये डिहाइड्रो-, डिहाइड्रोजनेशन ऑफ अल्कोहल है, ये इस पर अटैक करेगा, वाटर पे जो पॉजिटिव चार्ज आएगा तो वो ओ एच एच पॉजिटिव यहाँ से इलेक्ट्रॉन खींच लेगा, जिसकी वजह से यहाँ पॉजिटिव चार्ज आएगा। ये टू डिग्री है, ठीक है, इसके पास एक एच भी प्रेजेंट है, तो अगर हाइड्राइड शिफ्ट होगी, ये सब चीजें हम पढ़ा चुके हैं, तो यहाँ पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक है। अब ये सबसे स्टेबल है, तो ये जो हाइड्रोजन है अगर एच एस, एच प्लस लिखा है तो आप समझ जाएँगे ये इस तरीके से चल जाएगा और एच प्लस कैटलाइज कर रहा है इस रिएक्शन को। तो डबल बॉन्ड जो है, क्या हमने नंबर ऑफ कार्बन कम तो नहीं कर दिए, नंबर ऑफ कार्बन पॉजिटिव के साथ, ठीक है, बिल्कुल सही है। दिस डबल बॉन्ड दिस, इनके बीच में डबल बॉन्ड आ गया है, यहाँ ये ऐसे है, ये बात समझ आ रही है क्या? यही आपका फाइनल प्रोडक्ट बन रहा है, चेक कर लीजिए आराम से, यही बनना चाहिए। देखो भाई एक बार मैं फिर से चेक कर लेता हूँ, यहाँ से इस पे पॉजिटिव चार्ज आएगा, बिल्कुल सही बनाया यहाँ तक हमने। हाइड्रोजन शिफ्ट होकर पॉजिटिव चार्ज इस पे आ गया, यहाँ से एच चला गया, डबल बॉन्ड एक इधर और इधर। एक्चुअली हमने इस सी एस थ्री को इधर लगा दिया, जबकि सी एस थ्री कहाँ आएगा, इधर आना चाहिए। तो इस टाइप का हमारा कुछ प्रोडक्ट बन रहा होगा। क्लियर है?
तो अब इसका ओजोनोलाइसिस करना है बेटा। ओजोनोलाइसिस करने का मतलब क्या है, यहाँ से ब्रेक कर दो, ये सी एच थ्री तो है एक तरीके से, C H three C H double bond O, और दूसरा प्रोडक्ट क्या बनेगा, डबल बॉन्ड ओ। इस तरीके से आप फाइनल प्रोडक्ट तक पहुँच सकते हैं। तो देखिए अब क्या होने लगेगा, धीरे धीरे इन सब का आपस में मिक्सिंग होना स्टार्ट हो जाएगा कि जितनी भी चीज़ें हम आगे पढ़ते रहेंगे वो सारे के सारे यूज होने स्टार्ट हो जाएँगे। तो आप लोगों को मैं एक क्वेश्चन और देता हूं, इसमें इन्हीं का मैं फिर से यूज करूंगा। देखो मेरे पास एक सिक्स मेंबर्ड रिंग है, इसके पास जुड़ा हुआ है एक ओ एच जस्ट नेक्स्ट यहाँ पे, ठीक है। तो अगर मैं कहता हूं कि मैं इसमें कॉन्सेंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर ऐड कर रहा हूं, कॉन्सेंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर और हीट, तो यहां पे आपको ए मिलेगा। उसके बाद जो आपको ए मिला है, अगर आप रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस करते हैं, फिर से ओजोनोलाइसिस रिडक्टिव, तो आपको बी और सी मिलेगा। तो पहले आप ट्राई कीजिए आपको क्या प्रोडक्ट मिल रहे हैं। सिमिलरली अगर मैं आपसे कुछ ऐसा क्वेश्चन पूछता हूं, यह है फोर मेंबर रिंग, ये वाली है फाइव मेंबर रिंग, और इन पे जुड़ा हुआ है एक ओ एच। ये मैं एक तरीके से आपने जो रिएक्टिव इंटरमीडिएट में पढ़ा है उसका भी रिवीजन करवा रहा हूं। सिमिलरली अगेन H प्लस करके हीट लिख दिया तो आपको मिलेगा A, और फिर इसका यहां से आगे अगर मैं ओजोनोलाइसिस करवा दूं तो B ही मिल रहा है सिर्फ, तो मिलेगा B। तो आप इनको पहचानिए क्या होंगे। तो आपके पास सफिशिएंट टाइम है बेटा, ठीक है। इन क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करते रहिए। मैं आपको तीन क्वेश्चन दे रहा हूं, उसके बाद हम आगे वाले चीजों पे बढ़ेंगे। तीसरा क्वेश्चन क्या है, अब देखो अगर मेरे पास कोई ऐसा कंपाउंड है सिक्स मेंबर रिंग, किसी एक में भी गड़बड़ नहीं होनी चाहिए वरना मजा खराब हो जाएगा सवाल करने का। अच्छा, एक सी एल है और दूसरा सी एच थ्री लगा लेते हैं, सी एच थ्री। यहां से मैं तुमसे कहता हूं अगर इसमें मैं टर्शियरी ब्यूटॉक्साइड जो है और इसको ऐड कर देता हूं, ठीक है, तो आपको मिलेगा कोई भी कंपाउंड ए बी सी कुछ भी मिल सकता है। लेट सपोज ए मिलेगा, पहले मैं इधर देख लेता हूं कि दूसरे और क्या करवा देता हूं मैं आप लोगों से। अल्कोहलिक KOH करके हीट कर रहा हूं, अल्कोहलिक KOH हीट आपको मिल रहा है ए, तो आप समझ गए होंगे अल्कोहलिक KOH हीट करने से क्या बनेगा। फिर जो ए मिला है उसका रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस करता हूं तो आपको बी मिलेगा यहां से, ठीक है। यहां से आपने हीट करी, ये मिल गया आपको सी। सी हीट करने, सी को आप पे आपने क्या कर दिया, ओजोनोलाइसिस कर दिया, आपको डी प्लस ई मिलेगा। यानी यहां पे तो एक ही प्रोडक्ट मिल रहा है, यहां पे आपको दो प्रोडक्ट मिल रहे हैं। तो आपको बताना है कि क्या प्रोडक्ट बनेंगे। इन तीन क्वेश्चंस को जो मैंने आपको अभी दिए हैं इनको आप प्रैक्टिस कीजिए और यहां से आगे फिर हम कंटिन्यू करते हैं।